दुनिया की पहली सडक पर और हवा में चलने वाली एर कार बना ली गई है और इसका पहला ट्रायल सक्सस्फुली कम्प्लीट भी कर लिया गया है स्लोवाकिया की कम्पनी क्लीन विजन ने इस कार को बनाया है इस कार के अंदर BMW का 1.6 लीटर का इंजन लगाया गया है इस कार ने स्लोवाकिया के नाइटरा शहर से स्लोवाकिया की राजधानी रातिसलावा तक की दूरी को 35 मिनिट में कवर किया है दोस्तों और जैसे ही इनका ट्रायल कम्प्लीट हुआ ओला, उबर, डीडी और टेसला जैसी कम्पनियों ने इसमें इन्वेस्टमेंट करने की इच्छा जटाई है रातो रात इस कम्पनी की वैल्यू कई गुना बढ़ चुकी है इस कार को बनाते हुए सबस्यदा इस बात पर धियान रखा गया कि कैसे ये पूरी दुनिया में बेची जा सकती है इस कार के अंदर नॉर्मल पेट्रोल जो कि हम कार और बाइक्स में डलवाते हैं वही पेट्रोल डलता है इस कार को नाम दिया गया है एयर कार एर कार एक बार में 1000 किलोमेटर तक की दूरी तैय कर सकती है इसमें एक बार में दो लोग बैट सकते हैं और लगबग 200 किलोग का समान भी अपने साथ कैरी कर सकते हैं ओला एंड उबर बहुत बड़े लेवल पर अपनी एर टैक्सिस लाँच करने वाले हैं कमेंट करके बताइए दोस्तों कि ऐसे में सकार की कीमत क्या होनी चाहिए बाकि नीचे जो लाल सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा जरूर दीजिए